Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं कि कौन सा Festival कौन से Month में मनाया जाता है। ये जो है इम्पोर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से भी आजकल जो है एग्जाम में क्वेश्चन आता है। Fair & Festival ये भी एक टॉपिक है, यहाँ से तो क्वेश्चन आता ही है, लेकिन ये एक नया चीज ऐड कर दिया गया कि कौन से Month में मनाया जाता है Festival. ठीक है, तो इस वीडियो में हम लोग सारे इंपॉर्टेंट जो Festival है वो कौन से Month में होता है ये हम लोग देखेंगे। ठीक है, तो सारे जो है एक्सपेक्टेड क्वेश्चन है, तो बहुत ही ध्यान से देखना है। तो स्टार्ट करते हैं हम लोग ओनम से। तो देखिए ओनम जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट Festival है और ये टेन डेज का एनुअल हार्वेस्ट Festival होता है। तो ये दस दिनों तक मनाया जाता है ओनम। और ये जो ओनम है ये आपको केरल में बहुत ही स्पेशल रूप से मनाया जाता है। ठीक है, तो वाइडली सेलिब्रेटेड इन केरल होगा यहाँ पे right answer. Okay, Malayali community है यही मनाते हैं ओनम को। ओके, और ये किस महीने में मनाया जाता है? तो अगस्त और सितंबर के महीने में मनाया जाता है। तो ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ से दो टाइप से क्वेश्चन पूछेगा। पहला कि ओनम किस Month में मनाया जाता है, तो अगस्त सितंबर के Month में मनाया जाता है। और कितने दिनों तक होता है ये, तो टेन डेज तक होता है। ओके, किस कम्युनिटी द्वारा मनाया जाता है, तो मलयाली कम्युनिटी द्वारा मनाया जाता है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट Festival है वो है पोंगल। पोंगल भी जो है ये हार्वेस्ट Festival है। ओनम भी जो है वो हार्वेस्ट Festival था, पोंगल भी जो है वो हार्वेस्ट Festival है। और ये सेलिब्रेटेड होता है कहाँ पर? तमिलनाडु में। ओके, ओनम कहाँ होता है? केरल में। पोंगल होता है तमिलनाडु में। पोंगल जो है ये चार दिनों तक मनाया जाता है। ये भी ध्यान रखना है कि पोंगल कितने दिनों तक मनाया जाता है, तो फोर डेज का ये लॉन्ग Festival है। ओके, जो पहला दिन होता है उसको हम कहते हैं भोगोई पोंगल, सेकेंड डे को कहते हैं सूर्या पोंगल, थर्ड डे को कहते हैं मटू पोंगल और फोर्थ डे को कहते हैं हम लोग कनुम पोंगल। तो ये चारों डेज के अलग-अलग नाम हैं, ठीक है, लेकिन ये सब रिलेटेड है पोंगल से ही। और पोंगल जो है ये कब मनाया जाता है, तो जनवरी फरवरी के Month में मनाया जाता है। ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। पोंगल जो है कब मनाया जाता है, जनवरी फरवरी के Month में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, नेक्स्ट हमारा जो Festival है वो है बिहू। बिहू तो आप सब लोग जानते हैं कि असम का जो है ये इंपॉर्टेंट Festival है बिहू। ठीक है, बिहू कहाँ पे सेलिब्रेटेड होता है? असम में होता है। और देखिए इसके तीन नाम है, तीन टाइप्स के बिहू होते हैं। तो पहला हो गया भोगू बिहू, रंगोली बिहू, ठीक है, जो कि अप्रैल के Month में मनाया जाता है, ये स्प्रिंग Festival होता है। ठीक है, उसके बाद है कोंगाली या कट्टी बिहू होता है, ठीक है। ये दूसरे टाइप का Festival हो गए बिहू के, कोंगाली और कट्टी बिहू, और इसको हम लोग कहते हैं एनिस्मेट एनिमिस्टिक Festival, जो कि अक्टूबर के Month में मनाया जाता है। और उसके बाद हो गया भोगाली या माघ बिहू, ये जो है ये हार्वेस्ट Festival है और ये जनवरी के Month में मनाया जाता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि तीन टाइप्स के बिहू हो गए। पहला हो गया बोगाहा बिहू या रंगोली बिहू, जो कि स्प्रिंग Festival है, ये अप्रैल के Month में मनाया जाता है। कोंगाली या कट्टी बिहू जो है ये अक्टूबर के Month में होता है और ये जो भोगाली या माघ बिहू है ये जनवरी के Month में होता है। नेक्स्ट जो Festival है उसका नाम है हॉर्नबिल Festival. तो ये जो हॉर्नबिल Festival है ये नागालैंड में मनाया जाता है, ठीक है। ये हर साल कहाँ पे होता है? नागालैंड में। और ये जो सेलिब्रेटेड होता है हॉर्नबिल Festival, ये एक से लेकर 10 दिसंबर तक के बीच में जो है ये मनाया जाता है हॉर्नबिल Festival, ओके। तो हॉर्नबिल Festival जो है सेलिब्रेटेड होता है एक से लेकर 10 दिसंबर तक, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब देखिए हम लोग देखते हैं इंपॉर्टेंट फेस्टिवल्स इन इंडिया। तो ये सारे कुछ इंपॉर्टेंट नाम हैं, ठीक है ना, फेस्टिवल्स के, और वो किस Month में मनाया जाता है ये आपको बहुत अच्छे तरीके से ध्यान में रखना है, ओके। तो पहला जो Festival है वो है मकर संक्रांति। मकर संक्रांति जो है जनवरी के Month में मनाया जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। बैसाखी जो है ये अप्रैल के Month में मनाया जाता है। उसके बाद है लद्दाख हार्वेस्ट Festival. तो ये जो लद्दाख हार्वेस्ट Festival है ये सितंबर के Month में मनाया जाता है। लोहड़ी जो है ये जनवरी के Month में मनाया जाता है। बसंत पंचमी जो है ये भी जनवरी के Month में मनाया जाता है। भोगाली बिहू जो है ये मनाया जाता है जनवरी के Month में। वांगला Festival नवंबर के Month में मनाया जाता है। नुआखाई जो है अगस्त के Month में मनाया जाता है। गुड़ी पड़वा जो है ये मार्च के Month में मनाया जाता है। नबाना जो है ये नवंबर दिसंबर के Month में होता है। ओनम अगस्त के Month में, पोंगल जनवरी के Month में, उगादी मार्च के Month में और विशु जो है अप्रैल के Month में मनाया जाता है। तो ये तो आपको याद करना पड़ेगा। और आपके घर में जो भी कैलेंडर हो उसमें आप देखेंगे जो भी इम्पोर्टेंट Festival हो गया वो किस Month में है, वो आप एक बार वहाँ से भी आप इस चीज इस टॉपिक को वहाँ से भी कवर कर सकते हैं। ये तो मैंने कुछ इम्पोर्टेंट Festival का नाम करवाया है, किस Month में मनाया जाता है, लेकिन और डिटेल के लिए आप कहाँ से करेंगे इस टॉपिक को कवर, तो जो आपके घर में कैलेंडर होगा उसमें दिया होगा, ठीक है। अब डायरेक्ट हम लोग चलते हैं क्वेश्चन आंसर पे, एमसीक्यू क्वेश्चन में, और देखते हैं कि कौन-कौन से क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है और पूछा जा सकता है। तो पहला क्वेश्चन है कि Lohri a harvest festival of Punjab is celebrated in the month of dash every year. तो ये एसएससी में पूछा गया क्वेश्चन है कि पंजाब का एक फसल उत्सव लोहड़ी हर साल डैश के महीने में मनाया जाता है। तो क्या हो जाएगा राइट आंसर, किस Month में मनाया जाता है? तो जनवरी के Month में मनाया जाता है, ठीक है, जनवरी के Month में लोहड़ी मनाया जाता है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है कि which of the following festival is celebrated during the Amavasya of the Kartik month.
तो कौन सा त्यौहार कार्तिक मास की अमावस्या के दौरान मनाया जाता है? तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? वो कौन सा Festival है? तो वो है दिवाली। तो दिवाली जो है ये कार्तिक मास की अमावस्या के दौरान मनाया जाता है। दिवाली सब लोग जानते हैं, है ना। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है Chhath Puja. Chhath Puja the famous traditional festival of India is dedicated to which of the following gods. तो जो छठ पूजा है, है ना, ये नॉर्थ इंडिया का बहुत ही इंपॉर्टेंट Festival होता है छठ पूजा। ये किस भगवान के, भगवान को समर्पित ये पूजा है? तो क्या होगा राइट आंसर? राइट आंसर हो जाएगा सन। ठीक है, सूर्य भगवान की पूजा होती है छठ पूजा के दौरान में। ओके, नेक्स्ट हो गया कि which of the following festivals of Punjab is traditionally associated with the harvest of rabi crops. तो पंजाब के निम्नलिखित त्योहारों में से कौन सा परंपरागत रूप से रबी फसलों की कटाई से जुड़ा हुआ है? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा राइट आंसर? बैसाखी हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, वैसाखी जो है हर साल जो है अप्रैल के मंथ में मनाया जाता है। ठीक है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हो गया कि for how many days in the Indian festival of Onam celebrated in Kerala. तो ओनम जो है जो कितने दिनों तक केरल में मनाया जाता है? तो क्या होगा राइट आंसर? स्टार्टिंग में हम लोगों ने करा था कि ओनम जो है वो कितने दिनों तक होता है, तो टेन डेज तक होता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि दस दिनों तक जो है केरल में मनाया जाता है ओनम। नेक्स्ट हमारा है कि the international kite festival in Gujarat is held in the month of dash. तो देखिए इंटरनेशनल जो काइट Festival होता है ये गुजरात में होता है। ठीक है, और ये किस महीने में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है किस मंथ में? जनवरी के मंथ में। ओके, तो मकर संक्रांति जो कि जनवरी के मंथ में होता है उसी टाइम ये Festival भी जो है ऑर्गेनाइज किया जाता है। नेक्स्ट है कि in which of the following Hindu months is the festival of Diwali celebrated. तो किस हिंदू महीने में दिवाली का त्यौहार मनाया जाता है? तो क्या होगा राइट आंसर? वो कौन सा मंथ है जिसमें जो है दिवाली का त्यौहार मनाया जाता है? तो कार्तिक हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, कार्तिक के मंथ में जो है ये दिवाली का Festival मनाया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है Majuli festival is celebrated in the month of dash. तो ये जो माजुली उत्सव है ये किस महीने में मनाया जाता है? तो क्या होगा राइट आंसर? माजुली उत्सव जो है ये नवंबर के मंथ में मनाया जाता है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि किस मंथ में मनाया जाता है, तो नवंबर के मंथ में मनाया जाता है ये माजुली Festival. नेक्स्ट है कि which of the following festivals is celebrated on the fifth and last day of Diwali. तो कौन सा वो त्यौहार है जो दिवाली के पांचवें और आखिरी दिन मनाया जाता है?
तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? दिवाली के पांचवें और आखिरी दिन कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? तो वो है भाई दूज, ठीक है, भाई दूज मनाया जाता है। नेक्स्ट है कि in which month is the Makar Sankranti festival celebrated every year. तो मकर संक्रांति का त्यौहार हर साल किस महीने में मनाया जाता है? तो मकर संक्रांति मनाया जाता है हर साल जो है जनवरी के मंथ में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, जनवरी के मंथ में होता है ये। नेक्स्ट है कि which of the following festivals is celebrated in the Hindu month of Phalgun. Okay, तो फाल्गुन के महीने, हिंदू महीने में निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार मनाया जाता है? ठीक है, इसको फाल्गुन या फागुन भी कहा जाता है, ठीक है। ये होता है इस महीने में होली, ठीक है, होली जो होता है ये इसी मंथ में होता है, ठीक है, मार्च के टाइम को कहते हैं हम लोग फाल्गुन। नेक्स्ट है कि which of the following festivals is celebrated in the month of August September. तो अगस्त और सितंबर के मंथ में कौन सा Festival मनाया जाता है? ठीक है, तो यहाँ ऑप्शन देख के आप समझ गए होंगे कि क्या होगा राइट आंसर, ओनम हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। ओनम जो है ये अगस्त और मंथ के महीने में मनाया जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कि हॉर्नबिल उत्सव कितने दिनों तक मनाया जाता है? देखिए तो हॉर्नबिल Festival नागालैंड में होता है, आपको मालूम है। तो हॉर्नबिल Festival जो है ये कितने दिनों तक मनाया जाता है? तो टोटल 10 दिनों तक मनाया जाता है ये हॉर्नबिल Festival, ठीक है। तो हॉर्नबिल Festival जो कि एनुअल Festival है और ये सेलिब्रेटेड होता है 1 से लेकर 10 दिसंबर तक, ठीक है, नागालैंड में। नेक्स्ट है Ugadi festival in southern state of India is celebrated in which of the following months. तो एक और इंपॉर्टेंट Festival है जिसका नाम है उगादी, ठीक है। तो ये किस महीने में मनाया जाता है उगादी? तो राइट आंसर क्या होगा? चैत्र के मंथ में मनाया जाता है। ये जो चैत्र है ये मार्च अप्रैल के मंथ को हम कहते हैं हिंदी में, ठीक है। नेक्स्ट हो गया Guru Purnima. Guru Purnima a festival celebrated by Hindus, Jains and Buddhist in India fall in which of Hindu calendar. तो गुरु पूर्णिमा जो है ये किस महीने में आता है? तो गुरु पूर्णिमा आता है आषाढ़ के महीने में, ठीक है। तो आषाढ़ हो जाएगा यहाँ राइट आंसर। जून जुलाई वाले मंथ को क्या कहते हैं? आषाढ़ का मंथ कहते हैं, ठीक है। जुलाई अगस्त सावन हो गया। नेक्स्ट है पौष पूर्णिमा, ये जो है कब मनाया जाता है? तो पौष पूर्णिमा हर साल किस महीने में मनाई जाती है? तो क्या हो जाएगा राइट आंसर? ये जो पौष पूर्णिमा है ये किस महीने में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है जनवरी के मंथ में, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है Gudi Padwa is celebrated in which of the following months. तो ये जो गुड़ी पड़वा जो है ये किस महीने में मनाया जाता है? ये महाराष्ट्र का इंपॉर्टेंट Festival है, ये भी चैत्र के महीने में मनाया जाता है, ठीक है, चैत्र का महीना।
जो कि मार्च अप्रैल वाले मंथ को कहते हैं हम लोग। नेक्स्ट है Ambubachi festival of Assam is celebrated in the month of dash every year. तो असम का जो अंबुबाची त्यौहार है ये हर साल डैश के महीने में मनाया जाता है। तो किस महीने में मनाया जाता है ये अंबुबाची Festival? तो ये जून के महीने में मनाया जाता है, ठीक है, जून के महीने में मनाया जाता है अंबुबाची Festival. नेक्स्ट हमारा है क्वेश्चन है मांडो Festival, ये कब मनाया जाता है? तो मांडो Festival हर साल डैश के महीने में मनाया जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट Festival है मांडो। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? मांडो Festival जो है ये दिसंबर के Month में मनाया जाता है, ठीक है, ये भी ध्यान रखना है आपको। मांडो Festival जो है ये दिसंबर के Month में होता है। नेक्स्ट है गंगौर। गंगौर जो है राजस्थान का इंपॉर्टेंट Festival है गंगौर। ये हर साल जो है किस महीने में मनाया जाता है? तो आपको ध्यान रखना है कि गंगौर जो Festival है ये चैत्र के महीने में मनाया जाता है, ठीक है, मार्च अप्रैल वाले Month को हम चैत्र कहते हैं। नेक्स्ट है बो, आ, बोहाग बिहू। तो बोहाग बिहू जो Festival है ये किस महीने में मनाया जाता है? तो क्या होगा राइट आंसर? बोहाग बिहू उत्सव हर साल डैश के महीने में मनाया जाता है, तो अप्रैल के Month में होता है ये बोहाग बिहू। ओके, नेक्स्ट है कि which of the following festivals marks the start of the Telugu new year. तो कौन सा त्यौहार तेलुगु नव वर्ष की शुरुआत का प्रतीक है? तो तेलुगु नव वर्ष की शुरुआत का प्रतीक है कौन सा त्यौहार? तो वो है उगादी, ठीक है, उगादी हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। तो इस तरीके से ये जो टॉपिक है इसके जो इम्पोर्टेंट Festival है वो मैंने आपको करवा दिया है। बाकी इसको डिटेल में अगर आपको अच्छे से करना है तो आपके घर में जो कैलेंडर है उसको थोड़ा सा आपको एक बार डिटेल वे में देख लेना होगा कि जनवरी के Month में कौन सा Festival होता है, फरवरी में कौन सा होता है, तो ठीक है, तो वो आपके लिए इम्पोर्टेंट रहेगा। उसके अलावा बुक में तो आपको इतना ज़्यादा नहीं मिलेगा, कैलेंडर में ही आपको मिल सकता है। बाकी पीडीएफ के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जो है ऑल द बेस्ट.